हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? जैसे कि हमने पिछली वीडियो में बोला था आपको कि हम हमारी नेक्स्ट वीडियो MCQ पे रहेगी, तो आज हम MCQ का पार्ट टू करेंगे। तो देखते हैं हमारा पार्ट टू क्या बोलता है। तो ये है हमारा मोस्ट एक्सपेक्टेड 2020। इस बार आईपीएल नहीं हुआ तो क्या हुआ, कोई प्रॉब्लम नहीं, इस बार हम अपना आईपीएल, अपना आईजी आईपीएल खेलते हैं, ठीक है। तो इसमें देखते हैं आप कितना स्कोर कर पाते हैं। होप कि आप सब अच्छा स्कोर कर पाएँ और उसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना कि आपको कितने आंसर्स आते थे। तो let's see first question क्या कहता है। A trial balance is a, a trial balance is a real account, nominal account, list of balances कि none of these. Trial balance ना ही रियल अकाउंट है ना ही नॉमिनल अकाउंट है, ये आपका क्या है, list of accounts. List of accounts क्यों है? क्योंकि इसमें सारे अकाउंट्स आ जाते हैं, इसमें एक्सपेंसेस भी आ जाते हैं, इनकम भी आ जाती है, एसेट्स भी आ जाते हैं, लाइबिलिटीज़ भी आ जाती है। बस उसकी आप एरिथमेटिक एक्यूरेसी आप देखना चाहते हैं, ये उसकी लिस्ट ऑफ अकाउंट्स है। तो इसका आंसर क्या है, C. Second question, the process of recording financial data up to trial balance is called. वो प्रोसेस जो फाइनेंशियल डाटा आप रिकॉर्ड करते हैं ट्रायल बैलेंस तक, ठीक है, ट्रायल बैलेंस तक जो आप रिकॉर्डिंग की है आपने, उसको आप क्या कहते हो, रिकॉर्डिंग बोलते हो, क्लासीफाइंग बोलते हो, समराइजिंग बोलते हो कि एनालाइजिंग बोलते हो। ये इसका भी आंसर आपका है सी। आपने इसको समरी की तरह बना दिया है, इसे आपने समराइज कर दिया है। रिकॉर्डिंग होता है जर्नलाइज तक, क्लासीफाइंग होता है लेजर तक, और समराइजिंग हो गया ट्रायल बैलेंस तक, ठीक है। समराइजिंग में आपका आ जाएगा trial balance and balance sheets all that, ठीक है। अब थर्ड क्वेश्चन देखो, थर्ड क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, Rohit real estate business, Rohit दो minute, Rohit a real estate business sold a piece of land for four lakh, cost rupees three lakh fifty lakh, three point fifty lakh sorry. चार लाख की ज़मीन उसने बेची है, साढ़े तीन लाख की ज़मीन उसने चार लाख की बेची है, और वो बिजनेस किस चीज़ का करता है, रियल एस्टेट का, मतलब ही deals in purchase and sale of land, ठीक है, रियल एस्टेट बिजनेस वही होता है ना। Then the type of receipt is, तो कौन सी रिसिप्ट होगी? रिसिप्ट के दो तरह की होती हैं, एक कैपिटल रिसिप्ट, ठीक है, एक कैपिटल रिसिप्ट और एक रेवेन्यू रिसिप्ट। याद रखना रेवेन्यू रिसिप्ट वो होती है जो आपके बिजनेस जिसमें आप डील करते हो उससे जो पैसा आ, आता है वो रेवेन्यू रिसिप्ट। लेकिन जो आप इन्वेस्टमेंट करते हो एक तरह की, एक तरह की आप एसेट जो खरीदते हो उससे जो पैसा आता है वो आपकी कैपिटल रिसिप्ट, ठीक है। लेकिन रोहित जो है लैंड की परचेज और सेल में डील करता है, तो वो कौन सा नेचर हुआ, रेवेन्यू नेचर हुआ। हमें इसका पता चल गया आंसर रेवेन्यू है। And profit on sale is, अगर ये, इसके ऊपर जो प्रॉफिट होता है वो आपने कहाँ ट्रांसफ़र करना है, वो आपने ट्रांसफ़र करना है पी एंड एल अकाउंट। तो इसका आंसर आपका बनता है बी।
बी आंसर क्यों? क्योंकि रिवेन्यू नेचर भी हो गया और प्रॉफिट ऑन सेल आपने कहाँ ट्रांसफ़र करना है? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। इसका आंसर आपका है बी। ठीक है, तो फोर्थ क्वेश्चन देखिए, कैपिटल अकाउंट इज है। ये मैंने आपको सेकंड वीडियो में ही बता दिया, स्टार्टिंग में ही बता दिया जब हमने रियल नॉमिनल अकाउंट्स किए थे। तो कैपिटल अकाउंट आपका होता है पर्सनल अकाउंट। याद रखना कैपिटल अकाउंट आपका पर्सनल अकाउंट क्यों होता है? क्योंकि कैपिटल अकाउंट के साथ आप नाम लगाते हो, जैसे राम कैपिटल अकाउंट। अगर आपका ओनर आपका राम है बिजनेस का तो राम्स कैपिटल अकाउंट लिखते हो आप। श्याम है तो श्याम्स कैपिटल अकाउंट लिखते हो, साथ में नाम आ रहा है ना, तो ये आपका रहता है पर्सनल अकाउंट। याद रखना capital account is a personal account. Next question में जाते हैं हम। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में वो बोल रहा है, sorry, a trial balance check, क्या चेक करता है ट्रायल बैलेंस? ट्रायल बैलेंस आपकी क्या चेक करता है? ये मैंने अपनी डेफिनेशन में ही बता दिया था, ये वर्ड याद रखना, ये आता ही आता है। तो वो आपका था अरिथमेटिकल एक्यूरेसी चेक करता है। अब बड़े से बच्चे इसमें ऑल ऑफ these कर देंगे, लेकिन ये याद रखना इसमें ऑल ऑफ these नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि honesty of the book keeper ये नहीं बताता। मैंने आपको ये बोला था ये आपको गलतियाँ बताएगा बुक कीपर ने अगर कोई गलती की है, ठीक है, उसकी गलती बताता है, लेकिन वो नहीं है कि अगर उसने कोई पूरी की पूरी ट्रांजैक्शन ही मिस आउट कर दिया वो नहीं बता पाएगा, तो उसे ऑनेस्टी थोड़ी पता चली। ये गलती बताता है कि आपने गलती से डेबिट हंड्रेड रुपीज़ कर दिया, क्रेडिट आपने एटी कर दिया। ये चीज़ याद रखिए, element of a double book keeping कहता है debit is equal to credit, और यही है सारी अकाउंटिंग। जितना आप डेबिट कर रहे हो उतना आपने क्रेडिट भी ज़रूर करना है, तभी आपकी ट्रायल बैलेंस इक्वल आएगी। तो इससे आपको इसकी एक्यूरेसी नहीं पता चलती, ठीक है, इसमें आपको इसकी ऑनेस्टी नहीं पता चलती। क्या पता वो जो बुक कीपर है वो एंट्री ही निगलेक्ट कर दे, उस एंट्री को करने की करे ही नहीं। तो इसमें बस आपको एक्यूरेसी तक ही पता चलता है, तो आप इसका आंसर ए रहेगा, ठीक है, इसका आंसर है ए। अब a trial balance facilitates, trial balance क्या फैसिलिटी आपको फैसिलिटी देता है? Preparation of profit and loss account. अब आपने ट्रायल बैलेंस बनाया था, ट्रायल बैलेंस के बाद आपने क्या बनाया? Trading account, profit and loss account, balance sheet, ठीक है। ट्रायल बैलेंस को देख के आपने बनाया। इन्होंने बोला preparation of profit and loss account only, उन्होंने बोला ओनली, सिर्फ उसको बनाने में मदद नहीं करता, वो फाइनल अकाउंट्स को बनाने में मदद करता है। तो इसका आंसर रहेगा आपका सी, वो तीनों को बनाने की मदद करता है, ठीक है, ना कि ट्रेडिंग अकाउंट अकेले बनाने में मदद करता है, ना कि बैलेंस शीट अकेले बनाने में मदद करता है, वो फाइनल अकाउंट्स बनाने में मदद करता है, तीनों इकट्ठे बनाने के लिए मदद करता है। तो इसका आंसर आपका आ जाता है सी पार्ट, ठीक है, याद रखना।
In a trial balance the debit balance should be dash the credit balance. ये तो ईजीएस्ट क्वेश्चन है, मैं मानता हूँ इसे। डेबिट बैलेंस क्रेडिट बैलेंस के मोर होना चाहिए, लेस होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। मैंने आपको बताया था ट्रायल बैलेंस आपने इक्वल रखनी है, तो ये रहा आपका इक्वल, इसका आंसर है। In a trial balance income received in advance, ठीक है, इनकम रिसीव्ड इन एडवांस। पहले आप ये देखिए इनकम रिसीव्ड इन एडवांस होता क्या है, जो आपको एडवांस में कोई इनकम आ गई। अब मैं एग्जांपल लेता हूँ, आपने ट्यूशन फ़ी दे दी है किसी को, आपने किसी को अपनी ट्यूशन फ़ी एडवांस में दे दी है। अब उसने इनकम अपनी रिसीव कर ली है, एडवांस में उसने रिसीव कर ली है। अब उसके दिल में हमेशा टेंशन लगी रहेगी कि आपको मैंने आपका सिलेबस कंप्लीट कराना है, है ना, ये टेंशन लगी रहेगी ना। तो उस, उस इंसान के लिए क्या रहा वो इनकम रिसीव्ड इन एडवांस क्या है, liability. Tension word is equal to liability. उसने जब इनकम रिसीव कर ली एडवांस में, उसे टेंशन हो गई है कि अब मैंने एडवांस में पैसा तो ले लिया लेकिन आपको प्रॉपर सर्विस भी प्रोवाइड करनी है, तो वो आपके लिए क्या है, liability. Has dash balance, liability का कौन सा बैलेंस होता है ट्रायल बैलेंस में, क्रेडिट बैलेंस। तो इसका आंसर आपका क्या रहेगा, B part, credit balance is your answer in eighth question. तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट स्लाइड में जाते हैं। नेक्स्ट स्लाइड क्या बोल रही है, the valuation of closing stock, valuation of closing stock is at, ये भी मैंने बताया था, क्लोजिंग स्टॉक को आप किस पे वैल्यू करते हो, कॉस्ट प्राइस पे वैल्यू करते हो, मार्केट प्राइस पे वैल्यू करते हो, कॉस्ट और market price whichever is lower पे करते हो कि नन, आपका इसका आएगा विच एवर इज़ लोअर। ठीक है, जो सबसे लोअर पे होती है, अगर कॉस्ट प्राइस कम होगी तो कॉस्ट प्राइस पे आप मेजर करते हो, अगर मार्केट प्राइस कम होगी तो आप मार्केट प्राइस पे उसे मेजर करते हो। इसका सी आंसर है, ये मैंने वर्बली एक, एक आपकी प्रेजेंटेशन में बताया हुआ है। अब अगला है stock in trade is, stock in trade क्या है, सिंपल स्टॉक। स्टॉक बताओ क्या है, स्टॉक आपका होता है फिक्स्ड एसेट होता है, करंट एसेट होता है, इंटेंजिबल एसेट होता है, फिक्टिशियस एसेट होता है। स्टॉक आपका होता है करंट एसेट्स, ठीक है, फिक्स्ड एसेट तो नहीं है। आपके दुकान पे, आप ग्रॉसरी शॉप है, आपने दुकान पे चिप्स रखी है, आप साल के बाद थोड़ी बेचोगे उसे, आप उसे ट्राई करोगे कि आज के आज ही बेच दूँ, ट्राई तो यही रहेगी ना कि आज के आज ही बेच दूँ, तो वो आपका क्या है, करंट एसेट, जो पैसे में चेंज हो जाए विद इन वन ईयर, उसे हम क्या बोलते हैं, current asset. All indirect expenses are shown on, ये भी मैंने बताया हुआ है। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस कहाँ पे शो होते हैं, एक होते हैं डायरेक्ट एक्सपेंसेस और एक होते हैं इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस।
है ना। डायरेक्ट एक्सपेंसेस आपके आते हैं ट्रेडिंग में और इनडायरेक्ट आता है आपका प्रॉफिट एंड लॉस में। प्रॉफिट एंड लॉस में कौन से? डेबिट साइड। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? Profit and loss account, debit side of profit and loss account. B is your answer, ठीक है। Third one, balance sheet shows the profit earned by business, financial position of business, balances of all accounts, none. तो इसका आंसर आपका आ जाता है फाइनेंशियल पोजीशन। वो आपको प्रॉफिट नहीं बताता, वो आपको बताता है आपकी पोजीशन क्या है। 31 मार्च 2018 को आपके बिजनेस की पोजीशन क्या है, 31 मार्च 2019 को आपके बिजनेस की पोजीशन क्या हो गई, 31 मार्च 2020 में क्या पोजीशन होगी। बैलेंस शीट आपको ये बताता है। और ये याद रखना, बैलेंस शीट हमेशा एंड में बनती है, ऑन ए स्पेसिफिक डेट, ठीक है, एंड में बनेगी। तो इसमें आपका आंसर क्या रहेगा? Financial position of a business. तो नेक्स्ट स्लाइड, तो नेक्स्ट स्लाइड में क्या बता रहा है, sorry, expenses relating to sale of goods. आपने सामान जो बेचते हो उसकी सेलिंग पे जो खर्चा होता है उस आर शोन इन, ठीक है। मैंने आपको बताया था दो तरह के खर्चे होते हैं, एक होता है डायरेक्ट। डायरेक्ट खर्चा जो होता है वो आपका मैन्युफैक्चर पे होता है, ठीक है। जो आप प्रोडक्ट बना रहे हो उसके ऊपर जो खर्चा होगा वो आपके होते हैं डायरेक्ट एक्सपेंसेस। लेकिन जो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस होते हैं वो होता है आपकी सेल पे। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस किस पे होता है? सेल पे। अगर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस आपका सेल पे होता है तो इसका मतलब जो आपके एक्सपेंसेस सेल पे हो रहे हैं वो कौन से होते हैं? Indirect expenses. अभी हमने पिछला क्वेश्चन ही किया है, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस किस तरफ आता है? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में शो होता है। तो इसका आंसर क्या आएगा? Profit and loss account, B is your answer. अब ये क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना। If wages are paid, ठीक है भाई, for the construction of the business premises. अब आप बिजनेस की कोई प्रीमिसेस बना रहे हो, उसकी कंस्ट्रक्शन के लिए आपने वेजेस दिए, दिहाड़ी दी, ठीक है, हिंदी वर्ड, उसमें कौन सा अकाउंट आपने क्रेडिट करना है और कौन सा अकाउंट आपने डेबिट करना है, ये चीज़ ध्यान रखो। मैंने इसमें ये क्या कंफ्यूजिंग सा डाला है, पहले मैंने क्रेडिट वाला बोला है, फिर बाद में डेबिट बोला है। पहले मैंने क्रेडिट बोला है फिर डेबिट बोला है। अगर क्रेडिट वाला करना है तो पहले क्रेडिट वाली इसमें ऑप्शन होना चाहिए। तो पहले आप इसकी जनरल एंट्री बताओ। इसकी जनरल एंट्री क्या हो जाती है, आपने कोई बिजनेस प्रीमिसेस क्या हुआ, एसेट हुआ। मैंने आपको बोला कोई भी आपके एसेट पे जो खर्चा होगा वो आपने एसेट में जोड़ना होता है। तो इसकी एंट्री होती है प्रीमिसेस टू वेजेस गया, कैश गया ना, वेजेस टू Premises to cash, sorry premises to cash इसकी एंट्री है, लेकिन उन्होंने पहले क्रेडिट वाला बोला है, तो इसमें आपका ऑप्शन आएगा कैश टू प्रीमिसेस, ये वाला आपका आंसर है, ना कि बी वाला, आपका डी आंसर है। बी आंसर बड़े से बच्चे बी आंसर दे देंगे, बी आंसर आपका तब करेक्ट है अगर पहले आपको डेबिट बोला होता, ठीक है। इधर आपको पहले क्या बोला है, क्रेडिट बोला है, पहले आपको क्रेडिट की जगह डेबिट बोला था तो आपका बी होता है। इसकी जर्नल एंट्री है प्रीमिसेस टू कैश, ध्यान रखना। लेकिन उन्होंने फिलिंग द ब्लैंक्स में थोड़ा जंबल अप कर दिया, पहले उन्होंने क्रेडिटेड बोल दिया, ठीक है। होप कि आपको वाला क्वेश्चन समझ आया हो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, if one of the car purchase by car dealer is use for business purpose instead of resale. उन्होंने कहा कि गाड़ी उसने जो खरीदी थी वो उसने बिजनेस पर्पस में यूज़ कर ली, ना कि उसने उसमें यूज़ की, बेचने के लिए नहीं यूज़ की उसने। अगर वो रीसेल करता तो वो क्या होती, परचेज होती। लेकिन अब उसने बिजनेस के पर्पस के लिए ली है, बिजनेस में एसेट आया, अगर एसेट आया है तो वो मोटर कार आ गई है, इसकी एंट्री होती है मोटर कार, पैसा गया टू कैश, ये आपका इसका सी आंसर है, ठीक है। इसका आंसर क्या है, सी, क्योंकि गा, आपकी गाड़ी दुकान में आई है, आपकी प्रीमिसेस में आई है और पैसा आपका गया है, इसलिए motor car to cash is your answer. अब अगला, fixed assets are held by business, fixed assets are held by business for converting into cash. आप कभी फर्नीचर खरीदते हो दुकान के लिए वो ताकि उसे आप आगे जाके बेच सको, आप उसे कैश में थोड़ी चेंज करना चाहते हो, आप उसे अपने बिजनेस में लगाना चाहते हो ताकि आपके पास लोग आएँ, आपके पास आपका कोई कस्टमर आए। अब आपका कोई किसी भी चीज़ का बिजनेस है, आपने अपनी दुकान में चेयर इंस्टॉल की, चेयर आपने बेचने के लिए इंस्टॉल नहीं की, जो फिक्स्ड एसेट है वो आपने क्यों इंस्टॉल की, क्योंकि आपके पास कस्टमर आए। कस्टमर आएगा तो बिठाओगे कहाँ पे, बिठाने के लिए भी जगह चाहिए ना। आप उसे जाके पाँच छः सालों के बाद बेचोगे, उसको आप बोलते हो फिक्स्ड एसेट। तो ये आपको कैश में कन्वर्ट करने के लिए नहीं लिया आपने, ना कि उसे रीसेल करने के लिए ली। आपने उसे क्यों लिया ये, ताकि आप उससे रेवेन्यू जनरेट कर सको। अब मेरा ट्यूशन सेंटर है, कल से मैं क्या क्या करता हूँ, अपनी चेयर्स हटा देता हूँ, अपने ट्यूशन सेंटर से एसी हटा देता हूँ, कल से तो कोई बच्चा ही नहीं आएगा। मैं बोलूँगा नीचे बैठो, कोई बैठेगा नीचे? कभी कोई नहीं बैठेगा, तो सारे बच्चे भाग जाएंगे। तो वो मुझे रेवेन्यू जनरेट करने में मदद कर रही है फिक्स्ड एसेट्स। इसलिए याद रखना, fixed assets are held by business for generating revenue. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं।
Change in the capital account, capital account कैसे कैसे चेंज होती है? एक profit earned, loss incurred, capital introduced, all of the above. मैंने आपको बताया था जब हमने बैलेंस शीट बनाई थी, मैंने आपको बताया था प्रॉफिट आपने कैपिटल में ऐड करना है। जब आप कैपिटल में ऐड करोगे कैपिटल चेंज होगी ना। पहले आपकी कैपिटल थी दस रुपये, प्रॉफिट आया दो रुपये, कैपिटल में ऐड की बारह रुपये, मतलब ये आंसर है। लॉस मैंने बोला था माइनस करना है, तब भी आपकी कैपिटल चेंज होती है। नई कैपिटल और लाए हो आप, कैपिटल और इंट्रोड्यूस कर रहे हो, तब भी कैपिटल चेंज हो रही है। तो इसका आंसर क्या आता है? All of the, all of the above इसका आंसर है, ठीक है। Accrued income is dash, accrued income is dash. उन्होंने बोला जो एक्रूड इनकम है, एक्रूड इनकम क्या होता है? वो इनकम जो आपको आनी है लेकिन अभी तक आई नहीं है, एक तरह की आउटस्टैंडिंग इनकम। मेरे को ट्यूशन फीस आनी है लेकिन अभी तक किसी बच्चे ने दी नहीं, उसकी बन गई है इस महीने की देने वाली, तो वो मेरे लिए क्या है? एसेट है, ठीक है। वो मेरे लिए लाइबिलिटी नहीं है, मुझे उसकी टेंशन नहीं है। हमने एंट्रीज उस हिसाब से पास करनी है कि हमने ये सोचना है कि सारे अच्छे इंसान हैं, सारे बैड डेप्ट्स नहीं है, कोई बैड डेप्ट नहीं करेगा, सारे पैसा टाइम टू टाइम दे देंगे। तो ये हमारे मेरे लिए क्या है? Asset. What are the main components of cash flow statement? ये हमने लास्ट वीडियो में किया है। ये कौन कौन सा था? ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग। तो इसका आंसर आपका आ जाता है वन टू एंड फोर। सप्लीमेंटिंग कहाँ से डाल दिया इन्होंने? तो वन टू फोर रहता है, तो ये आपका आंसर है। अच्छा, इन्होंने नीचे ऑप्शंस दिए हैं, वन टू फोर है कि टू थ्री फोर है, वन टू थ्री है कि थ्री फोर वन है। तो इसका आंसर क्या रहेगा? वन टू फोर। अब अगला बोल रहा है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखना। ये बोल रहा है bank account shows a credit balance of rupees eight hundred, what does it mean. हमने ट्रायल बैलेंस जो बनाया, ठीक है, पिछले क्वेश्चंस में जो ट्रायल बैलेंस बनाया, बैंक अकाउंट मैंने कहाँ डाला था? बैंक अकाउंट मैंने डाला था डेबिट साइड, लेकिन इधर तो कह रहे हैं भाई साहब क्रेडिट बैलेंस है। फिर मैंने साथ में ही बोल दिया था अगर बैंक का आपका क्रेडिट बैलेंस होगा जब भी, तो वो आपका होता है बैंक ओवरड्राफ्ट, मतलब आपने एक्स्ट्रा पैसा निकाल लिया है। आपने पैसा आपके अकाउंट में था हज़ार रुपये, आपने पंद्रह सौ रुपये निकाल लिया। ये फैसिलिटी सिर्फ उन्हीं को दी जाती है जिनकी बिजनेस की रेपुटेशन है। बैंक वाले जानते हैं कि इनकी डे टू डे ट्रांसैक्शंस हैं ऐसी, उनके रोज़ के रोज़ पैसे आन जान लगे रहते हैं, उन्हें पता है कि ये उनकी बिजनेस की रेपुटेशन होती है बैंकिंग, बैंक की आइज़ में। तो इसका आंसर क्या रहेगा? There is overdraft balance. आज का हमारे ट्वेंटी क्वेश्चन इधर ही ख़त्म होते हैं। हमारे आज का आईपीएल मैच इधर ही ख़त्म होता है। होप कि आप सबने आज की वीडियो भी हमारी इंजॉय की होगी, और प्लीज़ हमें सब्सक्राइब करें अगर अभी तक नहीं किया तो। हमारी नेक्स्ट वीडियो भी जल्दी आ जाएगी और MCQ हम डालते रहेंगे, आपकी प्रॉपर प्रिपरेशन कराते रहेंगे। Thank you and have a good day.